Hello friends, welcome to you on our YouTube channel Himayurved. आज आप इस वीडियो में जानेंगे पेट में सूजन क्यों होती है और साथ ही जानेंगे इसके घरेलू उपचारों के बारे में। कई बार व्यक्ति को पेट फूला हुआ सा महसूस होता है और लोग इसे वजन बढ़ने की निशानी समझ लेते हैं। पेट का यह फूलना पेट की सूजन भी हो सकती है। पेट की सूजन को गैस्ट्राइटिस भी कहते हैं और कई बार इसके कोई भी लक्षण दिखाई नहीं देते हैं। कुछ लोगों में जिनमें इसके लक्षण दिखाई देते हैं उनमें पेट के ऊपरी हिस्से में बेचैनी और दर्द एक आम लक्षण होते हैं। पेट में सूजन सामान्य रूप से पेट में अल्सर पैदा करने वाले बैक्टीरिया के इन्फेक्शन के कारण होता है। पेट की परत कमजोर होने पर पाचन रस पेट की सूजन को बढ़ाने और नुकसान पहुंचाने लगते हैं, जो कि गैस्ट्राइटिस का कारण बनते हैं। पेट की कमजोर और पतली परत ही इसे बढ़ावा देती है। शराब का अत्यधिक seven, non steroidal anti inflammatory medicines और पेन किलर यानी कि दर्द निवारक दवाओं का अत्यधिक सेवन, तंबाकू, धूम्रपान या डिप्रेशन आदि इसके जोखिम के कारक होते हैं। पेट में सूजन होने पर पेट के ऊपरी हिस्से के बीच में दर्द होता है। इसके अन्य लक्षणों में डकार, मतली, उल्टी, पेट भरा हुआ सा महसूस होना और पेट फूला हुआ होना इत्यादि इसके मुख्य लक्षण होते हैं। इसके अलावा कुछ लोगों में पसीना आना, बेहोशी या सांस लेने में कठिनाई, तेज पेट दर्द, उल्टी या मल में खून आना इत्यादि होते हैं। अगर गैस्ट्राइटिस के लक्षण एक या एक सप्ताह से ज़्यादा दिन तक दिखाई दें तो यह किसी गंभीर बीमारी का भी लक्षण हो सकते हैं। इसलिए इस स्थिति में डॉक्टर को ज़रूर दिखाएं। गैस्ट्राइटिस में फैटी फूड्स, मसालेदार भोजन, फलों के रस, अम्लीय या खट्टे खाद्य पदार्थ जैसे कि टमाटर, शराब और कॉफ़ी इत्यादि से परहेज करना चाहिए। पेट में सूजन से परेशान होने पर आप हमारे द्वारा बताए गए इन घरेलू उपायों के द्वारा भी इस समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। और हाँ दोस्तों, वीडियो को अंत तक देखें। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल के आइकॉन बटन को भी प्रेस कर लें ताकि आपको ऐसी और नई नई जानकारियाँ मिलती रहे। चलिए अब बात करते हैं विस्तार से। पेट की सूजन को दूर करने के घरेलू उपाय इस प्रकार से हैं। जौ के पानी का उपाय। पेट की सूजन की समस्या से छुटकारा पाने के लिए एक कप पानी में जौ उबालकर उसमें थोड़ा सा नींबू रस डालकर दिन में दो बार पिएं। इससे आपको पेट की सूजन में काफ़ी राहत मिलेगी। नीम का उपाय।
पेट की सूजन और इन्फेक्शन को दूर करने के लिए नीम सबसे अच्छा उपाय होता है। इसके लिए नीम की पांच पत्तियों को दिन में एक बार खाएं। इससे शरीर की सारी गंदगी यूरिन के रास्ते बाहर निकल जाएगी, जिससे आपको पेट की सूजन में काफ़ी राहत मिलेगी। चावल के पानी का उपाय। एक फ्राइबीन में आधा कप सफ़ेद चावल डालकर उसमें छः कप पानी में उबाल लें। इसे अब छानकर ठंडा कर लें। इसमें आधा चम्मच शहद और दालचीनी पाउडर मिलाकर मिक्स करके हर घंटे इसका सेवन करें। इससे आपको पेट की सूजन में काफ़ी राहत मिलेगी। लौंग का उपाय। लौंग पेट में मौजूद छोटे छोटे बैक्टीरिया को जड़ से समाप्त कर देता है। पेट की सूजन और दर्द से छुटकारा पाने के लिए रोज़ाना दो या तीन लौंग या फिर लौंग के गर्म पानी का सेवन करें। इससे आपको पेट की सूजन में काफ़ी आराम मिलेगा। लहसुन का उपाय। रोज़ाना खाली पेट दो या तीन कच्ची लहसुन का सेवन पेट इन्फेक्शन को दूर करने में मदद करता है। इसके अलावा भोजन पकाते समय भी लहसुन का इस्तेमाल काफ़ी फायदेमंद होता है। और यदि आप पेट दर्द और पेट की अन्य समस्याओं के बारे में जानना चाहते हैं तो इस वीडियो के ऊपर दिए गए आईबॉल बटन तथा इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए वीडियो लिंक पर क्लिक कर जान सकते हैं। सेब के सिरके का उपाय। सेब के सिरके में मौजूद एसिडिक गुण पेट में होने वाली संकुचन और गैस्ट्राइटिस के लक्षणों को कम करने में मदद करते हैं। सेब का सिरका पेट में एसिड के उत्पादन को रोकता है और पेट के संतुलन में सुधार बनाए रखता है। इसकी आवश्यक सामग्री इस प्रकार से है: एक गिलास पानी, एक चम्मच सेब का सिरका और एक चम्मच शहद। इसके इस्तेमाल करने का तरीका इस प्रकार से है। एक गिलास पानी लें और उसमें सेब का सिरका मिला लें। अब इसमें ऊपर से एक चम्मच शहद डाल लें। अब इन तीनों को अच्छी तरह से मिला लें और फिर इसे पी लें। याद रहे, सिरके के इस मिश्रण का उपयोग महीने में एक या दो बार से अधिक नहीं करना चाहिए। अदरक का उपाय। अदरक में अधिक एंटीऑक्सीडेंट्स और केमिकल्स होते हैं जो कई तरह के रोगों को ठीक करने में मदद करते हैं। पेट की सूजन में इन बातों का रखें विशेष ध्यान। पेट की सूजन ज़्यादातर फूड एलर्जी के कारण होती है। अधिक तला भुना, फास्ट फूड, डिब्बाबंद आहार खाने से भी बचना चाहिए, क्योंकि ये फूड एलर्जी का कारण बन सकते हैं। खाने को अच्छी तरह चबाकर ना खाने से भी पेट में इन्फेक्शन और सूजन की समस्या हो सकती है। इसलिए हमेशा भोजन आराम से और अच्छी तरह चबाकर ही करना चाहिए।
पेट की सूजन होने पर कार्बोनेटेड ड्रिंक्स का सेवन खतरनाक हो सकता है। इसके बजाय आप नींबू पानी का सेवन कर सकते हैं। इसके अलावा ग्रीन टी और पेपरमिंट टी भी पेट की सूजन को कम करती है। शुगर युक्त आहार का अधिक सेवन करने से भी बचना चाहिए, क्योंकि डॉक्टरों के अनुसार दिन में दो या तीन बार ही मीठे आहार का सेवन करना चाहिए। दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और आप इस जानकारी का लाभ उठाएंगे। यदि आप इससे संबंधित और जानना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, हमें आपके कमेंट्स का इंतज़ार रहेगा ताकि इससे संबंधित लेटेस्ट वीडियो आपके लिए लाते रहें। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल के आइकॉन बटन को भी प्रेस कर लें। आज के लिए बस इतना ही, जल्द मुलाकात होगी एक नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।